नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. राजस्थान के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने भले ही प्रचंड जीत हासिल कर रखी हो, लेकिन बीजेपी के सामने राजस्थान में अब भी कई बड़ी-बड़ी चुनौतियां खड़ी हुई हैं। जी हां, मुख्यमंत्री के पद पर हैं bhajanlalsharma। उनके मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ और मंत्रिमंडल में विभागों का बंटवारा भी हो चुका है, लेकिन अभी भी बीजेपी आलाकमान से नाराजगी कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje scindia की। जी हां, ये बात आप बखूबी जानते ही हैं कि राजस्थान में वह दो बार मुख्यमंत्री बनकर कई अहम फैसले लेती हुई नजर आई हैं। राजस्थान में देखा जाता है तो vasundhara raje का वर्चस्व अब भी कायम है। vasundhara raje के जो विधायक रहे उनकी मांग रही कि सीएम उन्हें ही बनाना चाहिए और वह एक प्रबल दावेदारी पेश करती हुई नजर आई, लेकिन बीजेपी आलाकमान ने एक नए चेहरे को आगे किया, bhajanlalsharma, जो पहली बार चुनाव लड़ते हुए नजर आए, पहली बार विधायक बने और मुख्यमंत्री भी बन गए। अब देखा जाए तो आगामी लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए vasundhara raje scindia को कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है, ये अटकलें तेज हो रही हैं। और ऐसे में बीजेपी राजस्थान से लेकर दिल्ली तक में अहम बैठक करती हुई नजर आ रही है और लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए जो बैठक की गई उस बैठक में कई दिग्गज नेता शामिल हुए, लेकिन vasundhara raje scindia शामिल नहीं हुए। ऐसे में देखा जाए तो दावे ये तक कर दिए गए कि कहीं ना कहीं वह पार्टी से अब धीरे-धीरे खुद ही साइडलाइन हो रही हैं, वह आलाकमान से अब भी नाराज हैं। लेकिन इसकी एक बड़ी वजह सामने आ चुकी है। दावे किए जा रहे हैं कि vasundhara raje scindia इस बैठक का हिस्सा इस वजह से नहीं बनी क्योंकि उनकी बहू यानी कि उनके बेटे dushyant singh की जो पत्नी है निहारिका सिंह, उनकी तबीयत खराब थी। जी हां, सूत्रों की माने तो यही सामने आया है कि vasundhara raje scindia अपनी बहू की बीमारी के कारण यहां एक होटल में आयोजित बैठक में नहीं पहुंची। बैठक में राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlalsharma, बीजेपी इकाई के अध्यक्ष सीपी जोशी, राजस्थान प्रभारी अरुण सिंह, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, अर्जुन राम मेघवाल के साथ अन्य नेता उपस्थित रहे। कैबिनेट मंत्री जोगाराम पटेल ने कहा कि बीजेपी हर चुनाव को चुनौती के रूप में लेती है और हम इस बार 25 की 25 लोकसभा सीटें जीतेंगे। गौरतलब है कि राजस्थान के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने प्रचंड जीत हासिल की। मुख्यमंत्री का नाम जब तय करने का समय आया उस वक्त vasundhara raje scindia के कड़े तेवर कहीं ना कहीं देखने को मिले। अब ऐसे में देखा जाए तो लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए कई अहम बैठक की जाएंगी। जानकारी के लिए बता दें कि अब शुक्रवार 12 जनवरी को जो बीजेपी की अहम बैठक हुई उस बैठक को लेकर चर्चाएं तेज हो रही हैं और उस बैठक में 25 की 25 लोकसभा सीटों पर कब्जा करने के लिए नेताओं ने अहम चर्चा की है। अब ऐसे में यही देखने वाली बात होगी कि बीजेपी आलाकमान से क्या एक बार फिर से vasundhara raje scindia की मुलाकात होगी, क्योंकि जयपुर से लेकर दिल्ली तक का रास्ता वह नापती हुई नजर आई थी, क्योंकि उन्हें मुख्यमंत्री पद चाहिए था और उस वक्त नाराज आलाकमान को वह मनाती हुई देखी गई थी। अब देखना होगा कि आखिरकार यहाँ पर बीजेपी आलाकमान, pm modi, गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda क्या कुछ अहम फैसला लेते हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।